नमस्कार, जय हिंद। Itihas vimarsh में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। युवा साथियों, आज मैं आपसे जो चर्चा करने वाला हूं वह है नवीन प्रवेशों को लेकर, जो ई प्रवेश की प्रक्रिया मध्य प्रदेश हायर एजुकेशन द्वारा प्रारंभ की गई है, जिसके संदर्भ में मैंने पिछले वीडियो में आपसे चर्चा की थी। आज उसी चर्चा को आगे बढ़ा रहा हूं। जैसा कि हम जानते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू हो चुकी है। दो वर्ष से हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम से अध्ययन अध्यापन कर रहे हैं। फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की परीक्षाएं भी गत वर्ष एनईपी के माध्यम से ही हुई हैं। एनईपी के माध्यम से विद्यार्थियों के सर्वांगीण विकास के लिए काफ़ी कुछ प्रयास किए गए हैं। पिछले वीडियो मैंने आपको एडमिशन की प्रोसेस के बारे में चर्चा की है, आप चाहें तो Itihas vimarsh पे उसे देख सकते हैं। इस एडमिशन प्रोसेस के अंतर्गत आज मैं एक बहुत महत्वपूर्ण चर्चा आपसे करने वाला हूं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत विद्यार्थियों की सर्वांगीण विकास के लिए दो तीन नवाचार हैं। उनमें से एक है कौशल विकास, जो व्यावसायिक पाठ्यक्रम के माध्यम से एक अवसर सामान्य विद्यार्थियों को उपलब्ध कराता है कि अपने स्किल के आधार पर कोई भी विषय पाठ्यक्रम के रूप में चयन करें और उसके माध्यम से अपने लिए अवसर भी तैयार करें। एक है विषय चयन में Open Elective Subject, जो तीन, अ, सब्जेक्ट मेन सब्जेक्ट आपको चुनना है, जिसमें मेजर सब्जेक्ट में आप दो पेपर पढ़ेंगे, माइनर में एक पढ़ेंगे, इलेक्टिव में एक पढ़ेंगे। और इस इलेक्टिव पेपर के स्थान पर जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति की खूबसूरती है, उसमें एक अवसर आपको ये दिया गया है विद्यार्थियों को, BA, BSc, BHSc, BBA, BCom सभी के, आप चाहें, चाहे आप बीए के विद्यार्थी हैं और आप बीकॉम का किसी पेपर को पढ़ना चाहते हैं, तो इस थर्ड पेपर में जो इलेक्टिव पेपर है उसमें Open Elective के रूप में आप उसे पढ़ सकते हैं। साइंस वाला आर्ट पढ़ सकता है, आर्ट वाला साइंस पढ़ सकता है, कॉमर्स पढ़ सकता है। या इसमें एक नवाचार और है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति में Open Elective विषय के रूप में NSS, NCC और स्पोर्ट्स को एक स्पेशल कैटेगरी में रखा है। आप चाहें तो विषय चयन करते समय तीसरे पेपर के रूप में मेजर, माइनर और इलेक्टिव। इलेक्टिव पेपर के स्थान पर Open Elective Subject के रूप में NSS, एनसीसी या स्पोर्ट्स को चुन सकते हैं। आज मैं बात कर रहा हूँ NSS के संदर्भ में। ये विषय हमें क्यों चुनना चाहिए और इसके क्या लाभ हैं, आज मैं इस विषय पर चर्चा करूँगा। एक कहावत आपने सुनी होगी, बहुत प्रचलित है, आम के आम और गुठलियों के दाम। इस समय आम का सीजन भी चल रहा है, इसलिए कहावत मेरे मुंह पर आई, आम के आम गुठलियों के दाम। तो इस विषय चयन करते में ये कहावत कैसे फिट बैठती है, आज मैं इसकी चर्चा करूंगा। अगर आपने अपने तीसरे पेपर के रूप में ओपन इलेक्टिव, क्योंकि आपको टोटल जो सिलेबस है जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के लिए और फाइनल के लिए, तो उसमें आपको दो पेपर मेजर के पढ़ने हैं, एक पेपर माइनर का पढ़ना है, एक इलेक्टिव या Open Elective का पढ़ना है, दो पेपर फाउंडेशन के पढ़ने हैं और एक पेपर वोकेशनल कोर्स का है, एक और एक उसका प्रोजेक्ट फाइल है वोकेशनल कोर्स की, और एक आपकी फील्ड प्रोजेक्ट की फाइल तैयार होगी डिजर्टेशन के रूप में। तो ऐसे आपको छः टोटल ये पार्ट हैं जो कंपलसरी हैं, यानी प्राइवेट भी और रेगुलर भी। अगर कोई विद्यार्थी प्राइवेट मोड में परीक्षा दे रहा है उसके लिए भी है और रेगुलर में है उसके लिए भी है। अब ये किस प्रकार लाभदायक विषय हो सकते हैं NSS, एनसीसी या स्पोर्ट्स, आज मैं इसकी चर्चा करूंगा NSS के पक्ष को लेके, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा और फिर उसमें अपन अपने उद्देश्य पे नहीं खरे हो पाते हैं। तो राष्ट्रीय सेवा योजना किस प्रकार ओपन इलेक्टिव विषय चयन करने से हमारे लिए लाभदायक है। प्रत्येक महाविद्यालय में, लगभग प्रत्येक महाविद्यालय में, गवर्नमेंट प्राइवेट सभी में NSS एक यूनिट के रूप में काम कर रहा है। NSS एनसीसी होती है, सभी बच्चे जानते हैं, स्कूल लेवल पर भी थी और कई स्कूलों में NSS एनसीसी है। लंबी कहानी है, NSS के विषय में मैंने कुछ वीडियो Itihas vimarsh में दिए हैं, आप चाहें तो उनको देख सकते हैं कि वो किस प्रकार आपके लिए लाभदायक हो सकते हैं। NSS क्या है, कैसे इसमें चयन होता है, एबीजी सर्टिफिकेट क्या है, कैसे NSS में विभिन्न प्रकार के जो शिविर हैं उनमें पार्टिसिपेट किया जा सकता है, तरह तरह की बातें हैं, और किस प्रकार से राज्य स्तर पर या नेशनल लेवल पर विद्यार्थी पुरस्कृत भी हो सकते हैं, पुरस्कार इसमें मिलता है, तो वो आप इन वीडियोस के माध्यम से देख सकते हैं, या रिपब्लिक डे परेड के लिए कैसे चयन होता है इत्यादि। आज मैं पाठ्यक्रम की दृष्टि से NSS की बात कर रहा हूँ। तो यदि आप किसी महाविद्यालय में एडमिशन ले रहे हैं फर्स्ट ईयर में या सेकंड ईयर में लिया है तब भी, तो आप NSS को ज्वाइन कर सकते हैं। उस उस महाविद्यालय में एक या दो यूनिट NSS की होंगी, तो आप समय रहते अपना पंजीयन फॉर्म फिल करें और वहाँ NSS कार्यालय में जो पीओज हैं, NSS कार्यक्रम अधिकारी, उनको उसे सबमिट कर दें। NSS एक पूरा प्रोग्राम है, भारत सरकार के युवा मामले खेल विभाग द्वारा इसको संचालित किया जाता है और इसके माध्यम से जो विद्यार्थी है उसके संपूर्ण व्यक्तित्व के विकास की कहानी कही जाती है।
तो आप इसमें NSS में पंजीयन कराएँ और पंजीयन कराने के बाद आपको इस NSS के माध्यम से मिलने वाले ए, बी और सी सर्टिफिकेट की पूरी कहानी कंप्लीट होती है। ए सर्टिफिकेट आपको स्कूल लेवल पर मिलता है, बी और सी आपको महाविद्यालय लेवल पर मिलता है। इसी में आपको तरह तरह के नेशनल, इंटरनेशनल कैंप्स की सुविधा मिलती है अगर आप NSS में पंजीयन है तो। और ये कॉलेज के समय में ही सारी गतिविधियाँ होती हैं, एक सामाजिक गतिविधि है तो वो सारी इसके अंतर्गत होती है। तो आप इसमें यदि आप पंजीयन करा लेते हैं तो एक लाभ तो आपको ये सारे जो NSS के लाभ हैं व्यक्तित्व निर्माण के संदर्भ में वो आपको मिलेंगे। विषय के रूप में यदि आप Open Elective Subject के रूप में NSS को चुनते हैं तो एक पेपर के रूप में आप उसे पढ़ सकते हैं और वो 100 नंबर का है। उसके भी उसी प्रकार से 30 नंबर के सीसी हैं और 70 नंबर का आपका परीक्षा के लिए आने वाला मैटर है। जो और परीक्षाएँ होती हैं उसी प्रकार से आप चाहें तो इस वीडियो के माध्यम से परीक्षा के पैटर्न के बारे में भी जान सकते हैं कि किस प्रकार से राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत विश्वविद्यालय में परीक्षाएँ आयोजित की जाएंगी। तो 100 नंबर का एक पेपर है जिसमें 70 नंबर का आपको लिखने आएगा, बीस तीस नंबर के आपके सीसी होंगे जो आपको कॉलेज में सबमिट करने हैं। तो एक विषय के रूप में आप जब आप NSS को पढ़ेंगे तो आप जो NSS में गतिविधि कर रहे हैं, पंजीयन होने के बाद जो राष्ट्रीय सेवा योजना के माध्यम से आप कैंप के संदर्भ में, एक दिवसीय शिविर के संदर्भ में, मतदाता जागरूकता के लिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए, वृक्ष गंगा रैली के रूप में, नशा उन्मूलन के लिए, तरह तरह के जो कार्यक्रम महाविद्यालय स्तर पर होते हैं उनमें आप पार्टिसिपेट करते हैं, वही सारी कहानी आपको पेपर में लिखने के लिए भी आएगी। तो आपको बहुत ज़्यादा अलग से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इसका भी पाठ्यक्रम है, एमपी हायर एजुकेशन की वॉल पे उपलब्ध है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो वो आप करें तो एक NSS विषय लेने के साथ, एक पंजीयन करने के साथ आपको लाभ होगा कि आप विषय को सामान्य तरह से पढ़ देंगे। अब एनएस जो विषय आपने चयन किया है इन्हीं में एक है वोकेशनल कोर्स, कौशल विकास कार्यक्रम, और ये कंपलसरी है। तो आप कौशल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत विषय चयन करने के लिए आप पर्सनालिटी डेवलपमेंट, व्यक्तित्व विकास को चुन सकते हैं। कौशल विकास के अंतर्गत एक लिस्ट है पूरी, उसमें से कई सारे कोर्स संचालित हैं। प्रायः व्यक्तित्व विकास सभी महाविद्यालयों में चल रहा है। तो राष्ट्रीय सेवा योजना में आप जब काम करते हैं तो आपके व्यक्तित्व का निर्माण होता है। इसका ध्येय वाक्य है समाज सेवा के माध्यम से व्यक्तित्व का विकास। उसी व्यक्तित्व के विकास की कहानी आप इस पर लिख सकते हैं। इस वीडियो को आप अगर देखेंगे तो व्यावसायिक पाठ्यक्रम के अंतर्गत व्यक्तित्व विकास की कहानी मैंने इसमें कही है। इस वीडियो के माध्यम से किस तरह से फाइल तैयार होगी उसकी, जो आपके लिए 2000 शब्दों की तैयार करनी है सभी को। इसमें एक पेपर होगा व्यक्तित्व विकास का और एक फाइल होगी 100 नंबर की, 200 नंबर का है।
तो NSS में पंजीयन करने से पंजीयन वाले लाभ तो मिलेंगे ही, साथ में आप एक विषय के रूप में इसको पढ़ेंगे और व्यक्तित्व विकास के रूप में आप इसको लेते हैं, तो दो चीज़ें ये भी क्लियर होती हैं। इसमें भी वही सारी कहानी है, या तो किसी सफल व्यक्ति के बारे में आपको चर्चा करनी है, उससे बातचीत करके किस प्रकार वो सफल हुए, क्या उन्होंने अपनाया, और उसी तरीके से आप अपने लिए प्रोग्राम डिज़ाइन कर सकते हैं। या किसी एक ऐसी संस्था के बारे में जो युवाओं के चरित्र निर्माण और व्यक्तित्व निर्माण के लिए काम कर रही है और उसको सरकारी स्तर पर यानी गवर्नमेंट की ग्रांट मिलती हो, तो उसमें एक NSS है, एनसीसी है, स्पोर्ट्स और आपके नेहरू युवा केंद्र है, या इस तरह की और तमाम संस्थाएँ जिनको सरकार डोनेशन देती हो, उनके बारे में किस तरह से उनका पाठ्यक्रम है और कैसे वो युवाओं के निर्माण में अपना योगदान देती हैं। तो वो कहानी आपको इस फाइल में 2000 शब्दों में लिखनी है। तो एक लाभ ये हो गया आपको। और जो फील्ड प्रोजेक्ट आप लेंगे, जो कंपलसरी है सभी के लिए, उस फील्ड प्रोजेक्ट में चार ऑप्शन हैं आपके लिए। एक है फील्ड प्रोजेक्ट। फील्ड प्रोजेक्ट के अंतर्गत आपको एक अवसर है इंटर्नशिप का, या फिर आप कर सकते हैं अप्रेंटिसशिप, या फिर आप ले सकते हैं कम्युनिटी इंगेजमेंट, सामुदायिक सेवा और कार्य। NSS जो पूरा काम करती है वो कम्युनिटी के बीच में ही करती है, चाहे वो मतदाता जागरूकता हो, वृक्ष गंगा रैली हो, साफ सफाई की बात हो, पॉलीथीन उन्मूलन की बात हो, नशा उन्मूलन की बात हो, ड्रग एब्यूज़ प्रिवेंशन से संबंधित बात हो, एड्स प्रिवेंशन से संबंधित बात हो, ब्लड डोनेशन का काम हो, यानी तमाम जो प्रोग्राम डिज़ाइन NSS के हैं वो सारे के सारे कम्युनिटी के बीच में ही हैं। हम कैंप भी कम्युनिटी के बीच में जाके लगाते हैं, सात दिन के विशेष कैंप। तो कम्युनिटी के साथ एंगेजमेंट कैसा होता है, कम्युनिटी की क्या-क्या समस्या हैं, हम जब कैंप लगाते हैं तो वो एक उसमें सर्वेक्षण कार्य भी करते हैं, ग्राम सर्वे, विभिन्न प्रकार की शासन की जो योजनाएं हैं वो आम ग्रामीणों तक पहुंच रही हैं नहीं, हम विद्यार्थियों के माध्यम से चर्चा करते हैं। तो वो सारा जो अनुभव आपका है वो कम्युनिटी इंगेजमेंट की जो 2000 शब्दों की आपको फाइल बनानी है, जो 100 नंबर की है, उसका पेपर होगा, उसका वाइवा होगा आपको, वो आपकी NSS में आने से स्वतः ही पूरी हो जाती है। तो राष्ट्रीय सेवा योजना को पंजीयन कराने के साथ चुनने से आपको तीन एडिशनल लाभ होते हैं, एक विषय के रूप में ओपन इलेक्टिव, दूसरा वोकल, वोकेशनल कोर्स के रूप में, तीसरा फील्ड प्रोजेक्ट के रूप में। यहाँ मैं ये भी क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यदि आप NSS में पंजीयन नहीं कराते हैं, यानी ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपने राष्ट्रीय सेवा योजना का विषय लिया है या एनसीसी का विषय लिया है तो आपको वो करना ज़रूरी है ना, ये ओपन इलेक्टिव है, आप एक पेपर के रूप में इसको पढ़ सकते हैं। फिर आपको पढ़ने के साथ इसको लिखना पड़ेगा।
पंजीयन कराने का लाभ ये है कि यदि आपने पंजीयन करा लिया है और विषय भी ले लिया है तो आपको ज़्यादा पढ़ना नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम वो सारी की सारी चीज़ें ग्राउंड में कर रहे हैं, समाज के बीच में जाके कर रहे हैं, तो उन्हीं सब चीज़ों को हमें लिखना है परीक्षा में, तो वो हमारे लिए आसान हो जाता है। तो मैं आप सभी से ये कहूँगा, जो नए प्रवेश लेने वाले विद्यार्थी हैं, खास तौर से उनसे कि सभी विद्यार्थी अपने महाविद्यालय में NSS में पंजीयन भी कराएं या एनसीसी में पंजीयन कराएं। प्रत्येक महाविद्यालय में NSS और एनसीसी की यूनिट हैं और एक यूनिट में 100 बच्चे पंजीयन करा सकते हैं। तो आप पहले आए पहले पाएँ के नियम के तहत अपने महाविद्यालय में जो आपके पीओज़ हैं, कार्यक्रम अधिकारी हैं NSS या एनसीसी के, उनसे मिलें, संपर्क करें और एक NSS में अपना पंजीयन कराएं। साथ ही साथ एक विषय के रूप में NSS को चुनें। जो वोकेशनल कोर्स है उसमें आप पर्सनालिटी डेवलपमेंट को ऑनलाइन फॉर्म फिल करते समय ही लिखें और फील्ड प्रोजेक्ट में आप कम्युनिटी इंगेजमेंट को क्लियर करें। तो इस प्रकार से एक NSS में आने से आपके तीन पेपर स्वतः ही सॉल्व हो जाते हैं। तो हम केवल अगर अध्ययन कर रहे हैं, एडमिशन ले रहे हैं, तो कुछ तो भी हम लेके बस बैठ जाएं, ऐसा नहीं करें। पहले अच्छी तरह से उसकी काउंसलिंग करें, किसी महाविद्यालय में जाके चर्चा कर सकते हैं। मेरे महाविद्यालय में यदि आप आना चाहें तो आप मेरे महाविद्यालय में भी आ सकते हैं, मेरे से चर्चा कर सकते हैं। Itihas vimarsh पर जो चैट बॉक्स है इसका, Itihas vimarsh का, आप चाहें तो उसमें कमेंट्स बॉक्स में भी जाकर आप मुझसे चर्चा कर सकते हैं, अपनी जिज्ञासाओं का समाधान कर सकते हैं। इसी Itihas vimarsh पर प्लेलिस्ट में जाएंगे तो NSS से संबंधित कई सारे वीडियोस हैं। प्लेलिस्ट में ही शैक्षिक चर्चा के अंतर्गत जब मैंने विषय की चर्चा की है, कई सारे वीडियो हैं और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के ऊपर ही हैं, तो आप उसमें NSS की भूमिका क्या है वो भी आप देख सकते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपने मित्रों के साथ शेयर करें जो इस वर्ष एडमिशन लेने वाले हैं या सेकेंड ईयर में भी जाके एडमिशन लेंगे तो वो चेंज कर सकते हैं अपना पार्ट। तो वो चाहें तो अपने विषय के रूप में इसमें NSS को एक विषय बनाएं, जिससे उनको विषय के रूप में भी और NSS के रूप में भी उसका लाभ मिलेगा। और जब भी आप सार्वजनिक जीवन में जाएंगे तो वहाँ भी वो ये देखते हैं कि आपका सामाजिक कनेक्शन कैसा रहा है, कम्युनिटी इंगेजमेंट आपका कैसा है। जब भी आप किसी जॉब में जाते हैं तो वो इस चीज़ को सर्च करते हैं, देखते हैं कि आप समाज के साथ बैठ के तालमेल बिठा पाएंगे या नहीं। तो NSS यदि आपने की है तो आपकी पहली प्राथमिकता के आधार पर दावेदारी बनती है। तो आगे भविष्य की दृष्टि से भी एक अच्छा विषय है, आप इसको चुनें। आप इसे अपने मित्रों के साथ शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर, फेसबुक पेज पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में जानकारी हो। क्योंकि अभी ये व्यवस्था नई है, कॉलेजेस में भी इसकी जानकारी ज़्यादा नहीं है। तो आप इसको अपने मित्रों के साथ शेयर अवश्य करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य करें, कमेंट्स लिख के बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।
आपने इस वीडियो को पूरा देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।